नमस्कार, inkhabar में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ सत्यन शर्मा। उत्तर प्रदेश का बजट विधानसभा में आज पेश हो गया है। योगी सरकार ने इस बजट को भगवान राम के नाम समर्पित किया। योगी सरकार का यह 8वां बजट है। आपको बता दें कि यूपी सरकार एक बार फिर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट पर जोर दे रही है। यूपी सरकार की ओर से उत्तर प्रदेश को एक्सप्रेसवे प्रदेश के रूप में विकसित किए जाने पर जोर दिया जा रहा है। योगी सरकार की ओर से तमाम जिलों को इस बजट में विकास की राह दिखाई गई है। वित्त मंत्री Suresh Khanna की ओर से पेश किए गए बजट को लेकर कहा कि हर वर्ग का ध्यान रखा गया है, बजट सर्वसमावेशी होगी। वित्त मंत्री ने आगे कहा कि अयोध्या में राम मंदिर के निर्माण के बाद यह शहर अब वैश्विक पर्यटन का केंद्र बन गया है। उन्होंने कहा कि प्रदेश में कानून व्यवस्था में अभूतपूर्व सुधार हुआ है। लखनऊ में दिल्ली की तर्ज पर एयरो सिटी का निर्माण होगा। 1500 एकड़ में एयरो सिटी का विकास होगा। वहीं फ्यूचर एनर्जी पर 4000 करोड़ का एमओयू हुआ है। इस योजना के तहत 7 स्टार होटल और अन्य सुविधाओं का विकास किया जाएगा। विधानसभा सदन में वित्त मंत्री Suresh Khanna ने 7,36,737 करोड़ यानी 71 लाख रुपए का बजट पेश किया। इसमें 24,000 करोड़ रुपए की नई योजनाएं लाई गई हैं। वित्त वर्ष के बजट में राजकोषीय घाटा 3.46% है। किसानों का भी इस बजट में खासा ध्यान रखा गया है। बजट पेश करते हुए राज्य वित्त मंत्री ने कहा, डार्क जोन में नए निजी ट्यूबवेल कनेक्शन देने पर लगी रोक हटा दी गई है, जिसका सीधा लाभ करीब 1 लाख किसानों को मिला। वर्ष 2023-24 में अक्टूबर 2023 तक करीब 37 लाख किसान क्रेडिट कार्ड वितरित किए गए। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना में वर्ष 22-23 के लिए लगभग 10 लाख बीमा किसानों को अक्टूबर 2023 तक 831 करोड़ रुपए की क्षतिपूर्ति का भुगतान किया गया। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत लगभग 63,000 करोड़ रुपए की राशि खातों में ट्रांसफर किया गया। दिसंबर 23 तक 2 करोड़ 62 लाख किसानों को टीडीपी के माध्यम से दी गई रकम है। वर्तमान सरकार द्वारा 2017 से 29 जनवरी 2024 तक लगभग 46 लाख गन्ना किसानों को 2,33,000 करोड़ रुपए से अधिक का रिकॉर्ड गन्ना मूल्य भुगतान किया गया। वहीं सरकार का लक्ष्य प्रदेश में पर्यटन को अधिक से अधिक बढ़ावा देने की है। अयोध्या में श्री रामलला का दिव्य मंदिर बन जाने और प्राण प्रतिष्ठा के बाद वहां उमड़ रही आस्थाओं की भीड़ को देखते हुए अयोध्या में नागरिक सुविधाओं से जुड़ी व्यवस्थाओं को और चाक चौबंद करने का इंतजाम भी बजट में किया गया है। इसके अलावा काशी, मथुरा, चित्रकूट, गोरखपुर, विंध्याचल धाम में सुविधाओं के विकास पर भी बजट पर फोकस किया गया है। वित्त मंत्री Suresh Khanna ने बजट पेश करते हुए कहा कि यदि हम किसी समाज संस्कृति में उच्चतम आदर्शों की कल्पना करें तो राम राज्य की संकल्पना के बाहर नहीं किया जा सकता है। समाज में परस्पर सहयोग एवं विश्वास, न्याय आधारित सुशासन, अपराध शून्यता तथा वर्ग भेद का पूर्ण अभाव, धर्मानुकूल आचरण को राम राज्य की प्रमुख विशेषताओं के रूप में निरूपित किया जा सकता है। मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम का जीवन हजारों वर्षों से भारत और विश्व को महत्तर जीवन आदर्शों की ओर अग्रसर होने को प्रेरित करता रहा है। पिता के वचन का मान रखने के लिए समस्त राजसी वैभव को निसंकोच त्याग कर वनवास के लिए प्रस्थान करना और दुष्टों और अधर्मियों का दृष्टिपूर्वक दहन करना ऐसे राजधर्म का अनुपम उदाहरण कहीं और नहीं मिलता। वहीं आपको बता दें कि बजट पेश होते के दौरान किसानों का भी ख्याल रखा गया है। अगर 60 साल की उम्र के पास जो किसान है उनको हर महीने 3000 रुपए का पेंशन भी दिया जाएगा। वहीं आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री Yogi Adityanath ने बजट पेश होने के बाद कहा कि हमारी सरकार का यह 8वां बजट है। प्रति बजट में हमने अपनी किसी थीम को लेकर प्रदेश में लोकमंगल के लिए उस बजट को प्रस्तुत किया है। हमारा पहला जो बजट था वह प्रदेश के किसानों को समर्पित था। आज का जो बजट है वह प्रभु श्री राम को समर्पित करते हुए लोक मंगल की भावना को समर्पित किया गया है। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे inkhabar. धन्यवाद।